नमस्कार दोस्तों, Tokyo Hulchul में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं गणेश जोशी और मैं रहता हूं Japan में। दोस्तों, आज आपको मैं Indian restaurant का मेन्यू दिखाता हूं Japan में कि बहुत सारे लोग जो आप Japan से बाहर रहते हैं, इंडिया में या किसी दूसरी कंट्री में, और आप Indian restaurant में काम कर रहे हैं या नहीं भी कर रहे हैं, घूमने के लिए चाहे आना चाह रहे होंगे Japan भी, तो आपके मन में रहता होगा कि वहाँ का यार मेनू किस तरह से रहता है, Indian restaurant का खाना किस तरह से रहता है। तो मैं आपको सिर्फ मेनू दिखाऊंगा आज, आपको सिर्फ लंच मेनू दिखाऊंगा आप, और उसके रेट दिखाऊंगा कि किस तरह से रहता है। Let's see दोस्तों। दोस्तों ये देखो, किसी रेस्टोरेंट का लंच मेन्यू है। ये सिर्फ लंच मेन्यू की बात कर रहा हूँ मैं आज, और चीज़ नहीं, ग्रैंड मेन्यू कोई और होता है, सिर्फ ये लंच मेन्यू की बात कर रहा हूँ। देखो दोस्तों, लंच मेन्यू इस तरह से होता है। देखो इस तरह से सेट बने होते हैं 660 के, और जो नीचे आप देख रहे हैं 770 के, ए बी सी इस तरह के सेट बने होते हैं। ये बच्चा सेट है। हर किसी जापानी रेस्टोरेंट में लगभग लगभग इसी तरह के सेट बने हुए रहते हैं। हो सकता है किसी रेस्टोरेंट में किसी और तरह का हो, लेकिन मोर देन 90% इसी तरह के सेट होते हैं। ए बी सी करके, एक करी का सेट, दो करी का सेट, इस करी इसमें देखो दो करी है, थोड़ा डिज़र्ट है, तंदूरी चिकन का पीस डाल रखा है। कोई क्या करता है, कोई राइस डाल देता है उसमें। और देखो ये इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, अगर किसी को जापानी नहीं आती तो देखो one curry set, two curry set, two curry with salad, और इस तरह से बड़े बड़े नान रहते हैं। भैया Japan में आना है तो देखो इस तरह के बड़े बड़े नान लगाने पड़ेंगे, क्योंकि Japan में छोटे छोटे नान नहीं चलते, बड़े बड़े नान चलते हैं। और रेट देख लो आप ये, और करियाँ देख लो आप नीचे किस तरह की है। देखो ये चिकन करी, कीमा करी है, ये क्या वे, वेजिटेबल है शायद, ये पालक पनीर है, ये सी फूड करी है, और ये कोई एग करी है टुडे स्पेशल करके। इस तरह की करियाँ रहती है। ज़रूरी नहीं है कि सारे रेस्टोरेंट की यही करी हो, कोई मटन भी रखता है, कोई पोक रखता है, कोई कुछ और रखता है। मतलब करियाँ आप अपनी चॉइस की रख सकते हैं, लेकिन पैटर्न लगभग लगभग इसी तरह का होता है। देखो स्पाइसीनेस का भी है, आपको माइल्ड से लेके वेरी वेरी हॉट तक, ये जापानी भी वेरी वेरी हॉट तक खाते हैं भाई। हम इतना स्पाइसी नहीं खाते जितना ये लोग भी खाते हैं। हम तो सोचते हैं हम ही खाते हैं, लेकिन देखो ये ड्रिंक मेन्यू है, लंच ड्रिंक में जो होता है, इस रेस्टोरेंट में तो बहुत ही सस्ता है, इतना सस्ता तो मैं कहीं नहीं देखा। तो इस तरह से रहता है दोस्तों यार Japan में मेन्यू। दोस्तों ये था यार Indian restaurant का मेन्यू। देखो आपको क्या डिफरेंस लगा दूसरी कंट्री में, जिस कंट्री में भी आप होंगे वहाँ का मेनू किस तरह से रहता है। और Japan का मेनू तो मैंने आपको दिखा दिया। ये सिर्फ लंच मेन्यू है दोस्तों, ग्रांड मेन्यू दूसरे दिन दिखाऊंगा आपको। तो आप मेरे को बताना कि क्या डिफरेंस है रेट से लेके, क्या रेट है, क्या डिफरेंस है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। Thank you, thank you very very much.